Hello everyone, welcome to EDSTAT. आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए एक शानदार क्लासेस ऑन alternative splicing के ऊपर। हमेशा की तरह इस क्लास को देखने के बाद आपकी कंसेप्ट में आएगा क्लैरिटी एंड नोट्स के साथ साथ आपको सारी चीज़ें मिल जाएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। Let's get started. तो सबसे पहले हम देखेंगे कि alternative splicing है क्या। उसको समझने से पहले हम बात करेंगे कि सब splicing क्या होता है, उसको हम एक दो लाइन में समझ लेंगे कि what is splicing, splicing क्या होता है हम देखेंगे। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे what is alternative splicing, alternative splicing क्या होता है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट देखेंगे कौन सी ऐसा मैकेनिज्म्स है जो कि alternative splicing को फैसिलिटेट कर रहा है और alternative splicing करवा रही है उसके बारे में बात करेंगे। What are the different types of alternative splicing उसके बारे में देखेंगे। नेक्स्ट हम बात करेंगे importance of alternative splicing. Alternative splicing को हमारे जो नेचर है क्यों अलाउ कर रहा है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। अंत में देखेंगे कंक्लूजन। इसी तरीके से आप आपके नोट्स को भी लिखना चाहिए ताकि आपको मार्क्स के साथ साथ कम कंसेप्चुअल नॉलेज भी आ जाएगा। सो, सबसे पहले देखेंगे कि splicing क्या होता है। देखिए जैसे यहाँ पे आप पिक्चर में देख सकते हो जितने भी eukaryotic ऑर्गेनिजम्स है, ठीक है ना, हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, eukaryotic ऑर्गेनिजम्स, ना कि प्रोकैरियोटिक। हमने स्प्लिट जीन के बारे में भी डिस्कस किए थे। eukaryotic ऑर्गेनिजम्स की यहाँ पर डीएनए दिख पा रहे होंगे, ठीक है ना, यह है डीएनए। इस डीएनए में कुछ कोडिंग पार्ट होते हैं, यानी कि कुछ ऐसा पार्ट्स होते हैं जहां से प्रोटीन बनेगा। ये ब्लैक कलर में जो नज़र आ रहा होंगे, ठीक ना, नज़र दिखाई दे रहा है आपको, ये ब्लैक कलर वाले जो होते हैं यहाँ पे ये आपको ये कोडिंग पार्ट होता है। एंड अभी ये ब्लू कलर वाले जो दिखाई दे रहा है these are the non coding part. जैसे कि आपको पता होगा नॉन कोडिंग पार्ट्स को हम क्या बोलते हैं, नॉन कोडिंग पार्ट्स को हम बोलते हैं इंट्रोन, ठीक है ना, वो इंट्रोन होता है। एंड जो कोडिंग पार्ट होता है हम उसको एक्सोन बोलते हैं, ठीक है। एक्सोन के बीच बीच में वही इंटरवेनिंग सीक्वेंसेस को हम इंट्रोन कहते हैं, जो कोई काम की हिस्सा नहीं है, यानी कि जहाँ से कोई प्रोटीन नहीं बन रहा है। तो क्या होता है ना, आपकी जो यूकैरियोट्स होते हैं, ठीक है, यूकैरियोटिक्स में आपको जैसे पता होगा यूकैरियोटिक्स में क्या होता है ना, न्यूक्लियस के अंदर सारे चीज़ें हो रहा है, मतलब कि डीएनए प्रेजेंट है न्यूक्लियस के अंदर, एंड फिर वही डीएनए में क्या होता है, मतलब कि आरएनए बनता है कहाँ ना, न्यूक्लियस के अंदर। यहाँ पे जो रिसेंटली जो आरएनए बनी हुई है हम उसको प्री एमआरएनए बोलते हैं, या तो आप उसको नासेंट नासेंट आरएनए बोल सकते हो, नहीं तो आप उसको H N R N A, heteronuclear, capital small H small N आप लिख सकते हो, एच एन आर एन ए भी बोल सकते हो। ये जो प्री एम आर एन ए होता है उनमें कुछ कोडिंग हिस्सा भी होता है एंड कुछ नॉन कोडिंग हिस्सा भी होता है, ठीक है, कोडिंग एंड नॉन कोडिंग हिस्सा होता है।
जब यहाँ पे क्या होता है ना, प्रोसेसिंग किया जाता है, क्योंकि डीएनए आरएनए को, है ना, न्यूक्लियर एनवायरनमेंट मतलब न्यूक्लियोप्लाज्म से साइटोप्लाज्म को आना है, कुछ एनवायरनमेंट बदल रहा है, इसलिए मॉडिफिकेशंस की ज़रूरत होता है। उसके अलावा जो नॉन कोडिंग रीजन होता है जिसकी कोई ज़रूरत नहीं है, उसको भला क्यों ट्रांसलेशन करेगा, अननेसेसरी एनर्जी क्यों इस्तेमाल करेगा, इसलिए रिमूव किया जाता है, ठीक है। तो इस प्रोसेसिंग के दौरान एक चीज़ होता है splicing, जिसको हम बोलते हैं क्या ना, splicing बोलते हैं, जिसमें सिर्फ और सिर्फ ये जो एक्सोन था, ठीक है ना, कोडिंग हिस्सा था, उसको हमने ऐड किया, तो बाकी सारे चीज़ों को हम रिमूव किया, ठीक है। अच्छा, ये होता है splicing. Splicing कई तरीके के होता है, इसमें एक होता है जैसे सिस मतलब ट्रांस splicing होता है, alternative splicing होता है। आज हमारा जो टॉपिक है, हमारा टॉपिक है alternative splicing के ऊपर। alternative splicing में हम पहले समझ लेंगे कि alternative splicing है क्या, ठीक है। अच्छा, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो, जैसे इस पिक्चर में भी आप फोकस कीजिए, इस पिक्चर में कितना एक्सॉन है, ये एक एक्सॉन है, दूसरा एक्सॉन है, तीसरा एक्सॉन है, तीन एक्सॉन आपको नजर आ रहा है, ठीक है। अच्छा, इंट्रोन जो ब्लू कलर वाले दिखाई दे रहा है, इंट्रोन दो आपको नजर आ रहा है। तो यहाँ पे यदि मैं पिक्चर बना के दिखाऊंगी तो एक एक्सॉन है, दूसरा एक्सॉन है, तीसरा एक्सॉन है, आप ऐसे मान के चलिए। एंड यहाँ पे ये इंट्रोन है, इस तरीके से क्लियर हुआ, ये इंट्रोन है। तो अब हम देखेंगे तो यहाँ पे चांसेस होता है alternative splicing में हम देखेंगे वन टू थ्री, तो चांसेस होता है कि एक्सॉन वन एंड टू ज्वाइन हो जाए, चांसेस होता है कि टू एंड थ्री ज्वाइन हो जाए, चांसेस भी होता है कि वन एंड थ्री ज्वाइन हो जाएंगे। तो एक एमआरएनए से आपको तीन पॉसिबल कॉम्बिनेशंस की आरएनए बन रहा है, ठीक है ना। है तो एक ही जीन, एक ही डीएनए से एमआरएनए ट्रांसक्रिप्ट बना था, लेकिन आपके पास तीन वेराइटी ऑफ एमआरएनए बन गया, ठीक है, तीन वेराइटी ऑफ एमआरएनए बन गया। इसको हम बोलते हैं alternative splicing. जैसे आप खुद ही ऐसे करते हो ना, आपकी मान लीजिए दो जीन्स पैंट है या तीन शर्ट है, आप ऐसे कॉम्बिनेशन करके पहन लेते हो, ठीक है ना। मान लीजिए ब्लैक जीन्स के साथ फिर ब्लैक टी शर्ट पहन लिया, ब्लैक जीन्स के साथ ब्लू टी शर्ट या उसके साथ ग्रीन, फिर वही है ना, इसके साथ भी इसको पहन लोगे, तो इसे कॉम्बिनेशन आप अलग अलग बना सकते हो। वही चीज़ जो बता रही हैं जिसको हम बोलते हैं alternative splicing. तो ऑल्टर आप इंट्रोडक्शंस में ऐसे लिखना है कि splicing के दौरान हम क्या करते हैं ना, splicing के दौरान इंट्रोन को रिमूव किया जाता है, नॉर्मल जो इंट्रोन होता है उसको रिमूव किया जाता है, ठीक है। यहाँ पे आप देख देख सकते हो splicing के दौरान हमने इंट्रोन को रिमूव करते हैं एंड इंट्रोन को रिमूव करने के बाद हम क्या करते हैं, एक्सोन को ऐड करते हैं करते हैं। इसमें जो एक्सोन ऐड हो रहा है, इसमें एक्सोन जो ऐड हो रहा है, यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे चॉइस बनता है ना, एक्सोन वन के साथ थ्री ऐड हो जाएगा या एक्सोन वन टू थ्री फोर ऐसे तो ऐड होने की भी चांसेस है। वन के साथ थ्री ऐड हो सकता है, वन थ्री फाइव ऐड हो जाएंगे, दो ठीक है ना, स्किप हो जाएंगे। तो इसी तरीके से डिफरेंट डिफरेंट कॉम्बिनेशंस आपको देखने को मिल रहा है, इसको हम बोलते हैं alternative splicing, जो कि सिंपल लैंग्वेज है, ठीक है। तो हमको लिखने के लिए क्या लिखें, देखिए, तो आपको लिखना है कि आ, तो स्पेसिफिकली यदि हम बात करेंगे कि splicing the introns are removed, इसको आपको इंट्रोडक्शंस में लिखना है। अच्छा, ये तो एक चीज़ हो गया, हम लास्ट में बात करेंगे इसके बारे में। देखिए तो देखिए यहाँ पे कॉम्बिनेशंस आप देख सकते हो, यहाँ पे एक ब्लू कलर की एक्सॉन है, येलो कलर की है एंड ग्रीन कलर की है। तो शायद आपको येलो एंड ये ग्रीन शायद दिखाई ना, ना दे रहा होगा, तो मैं इसको कलरिंग कर लेती हूँ, ठीक है। तो ये जो होता है ये आपकी येलो कलर की या ऑरेंज कलर की है, है ना, ये ऑरेंज कलर की है, इसको मान के चलिए, एंड इसको ये ग्रीन कलर की है, ठीक है, ये ग्रीन कलर की है। तो अब हम देखेंगे यहाँ पे तीनों कॉम्बिनेशंस आप देख सकते हो, तो ये ब्लू, ये तीनों के तीनों आ सकते हैं। यहाँ पे चांसेस है ब्लू एंड ग्रीन आ गया, यहाँ पे भी चांस रहेगा कि ग्रीन एंड ऑरेंज भी ऐसे आ सकता है, ठीक है ना, एक ग्रीन एंड एक ऑरेंज भी आ सकता है। इसी तरीके से डिफरेंट डिफरेंट कॉम्बिनेशन बनने के भी चांसेस रहता है। इसको हम alternative splicing कहते हैं कि during the splicing mature mRNA form form from the pre mRNA, जो डीएनए से जो आरएनए बनी हुई है, सर, मतलब रिसेंटली जो आरएनए बनी हुई है, हम उसको प्री एमआरएनए बोलते हैं या एचएनआरएनए बोलते हैं, ठीक है ना, या नासेंट आरएनए मतलब कि फ्रेशली बनने वाले आरएनए होता है। वहाँ से, ठीक है ना, इंट्रोन्स को रिमूव किया जाता है एंड एक्सॉन्स को ऐड किया जाता है। सम कुछ केसेस में क्या होता है, alternatively some exons are joined and some are skipped, ठीक है, कुछ एक्सॉन्स को हम ज्वाइन कर लेते हैं, कुछ एक्सॉन्स को रिमूव स्किप्ड कर देते हैं, ऐड नहीं करते हैं, एक में ऐड नहीं करेंगे दूसरे में ऐड करेंगे, ठीक है। तो जिस वजह से क्या होगा, मोर देन वन एमआरएनए, है ना, एक से ज़्यादा एमआरएनए आपको देखने को मिल जाएगा। तो इसलिए क्या होता है ना, उसको हम alternative splicing कहते हैं ना। The production of different RNA produce from a single gene, ठीक है ना, सिंगल ट्रांसक्रिप्ट या सिंगल एमआरएनए से डिफरेंट डिफरेंट एमआरएनए जो प्रोड्यूस होता है जिस प्रोसेस के दौरान और जिस splicing के प्रोसेस के दौरान, उसको हम बोलते हैं alternative splicing. देखिए यहाँ पे इंट्रोडक्शन जो है ना लिखा है डेफिनेशंस के तौर पे कि द द प्रोडक्शन ऑफ, ठीक है, the production of a different RNA product from a single product या सिंगल एमआरएनए आप बोल सकते हो, by change in the uses of splicing junctions. कौन सी मैकेनिज्म से ये बन रहा है ना, splicing मैकेनिज्म में बन रहा है, this is known as alternative splicing, ठीक है। अच्छा, alternative splicing को इवोल्यूशनरी उनका बहुत इंपॉर्टेंस रोल रहा होगा। क्यों? क्योंकि देखिए हमारे केस में 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम है, ये तो आपको पता होगा। इस 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम में है क्या ना, ओनली जो है थर्टी थाउजेंड जीन के लिए, मतलब कि जीन प्रेजेंट है। तो आप बोलोगे थर्टी थाउजेंड जीन है तो थर्टी थाउजेंड प्रोटीन बनेगा, लेकिन बॉडी सस्टेन के लिए आप जब देखोगे फोर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास प्रोटीन की ज़रूरत होता है, ठीक है। है आपके पास थर्टी थाउजेंड जीन, लेकिन प्रोटीन कितना चाहिए, फोर्टी फाइव थाउजेंड। तो इसका मतलब है कि और फिफ्टीन थाउजेंड प्रोटीन कैसे बनेगा? वही है कि एक एमआरएनए से डिफरेंट डिफरेंट प्रोटीन बनने की चांसेस रहता है, ठीक है ना। एक एमआरएनए से आपको मान लीजिए ये डीएनए है, यहाँ से एमआरएनए बना, यहाँ पे चांसेस होता है जो कि एक्सॉन वगैरह जो रहते हैं कि कैसे कैसे कॉम्बिनेशंस में बनेंगे, साढ़े चार के चार ऐड हो जाएंगे या तो तीन ऐड होंगे अलग अलग, या डिफरेंट कॉम्बिनेशंस की चीज़ें बनेगा। तो एक एमआरएनए ट्रांसक्रिप्ट से आपको ढेर सारे एमआरएनए बनने की चांसेस है। तो एमआरएनए एक बार बन जाएगा तो प्रोटीन बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आई ना बात समझ में आपको, आई होप को चीज़ें क्लियर होगा। तो ये हमने देख लिया कि इंट्रोडक्शंस आपको alternative splicing में क्या लिखना है। उसके बाद हम बात करेंगे रेगुलेशंस। alternative splicing को कैसे रेगुलेट किया जाता है हम बात करेंगे। क्या ऐसे हो जाएगा क्या, मतलब कि एक्सॉन वन के साथ हमको थ्री ऐड करनी है, ठीक है ना, ऐसा तो नहीं है। तो उसके लिए कुछ रेगुलेटरी मैकेनिज्म्स चलता है। एक होता है splicing एनहांसर एंड दूसरा होता है splicing साइलेंसर, ठीक है ना। splicing एनहांसर होते हैं एंड splicing साइलेंसर होते हैं। पहले हम समझ लेंगे, उसके बाद आप नोट्स लिखेंगे। देखिए नाम जैसे होता है splicing एनहांसर, तो ये क्या करेगा ना, splicing को एनहांस करेगा, ठीक है ना। splicing को ये क्या करेगा, एनहांस करेगा। मान लीजिए ये एक्सोन है, ठीक है ना, तो एक्सोन के एक सीक्वेंसेस में एक न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंसेस, छोटा सा न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंसेस रहेगा, ये जो कि एनहांस करेगा कि मुझे इस टाइम पे ऐड करो, ठीक है ना, मुझे ऐड करो, मुझे ऐड करो, एनहांसर। इसी तरीके से वही कुछ एक्सोन में कुछ न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंसेस रहते हैं, वो बोलेंगे मुझे ऐड मत कीजिए, मुझे ऐड मत कीजिए इस एमआरएनए के अंदर, तो उसको हम क्या बोलेंगे ना, साइलेंसर बोलेंगे, ठीक है ना। ये साइलेंट होने के, स्किप होने की कोशिश करेगा, लेकिन जो एनहांसर होता है ये कोशिश करेगा कि मुझे मतलब कि इस एमआरएनए के अंदर वो ऐड हो जाए, ठीक है, वो एक्टिवेट हो जाता है। तो एनहांसर एंड साइलेंसर जो होता है एक्सोन में भी होता है, इंट्रोन में भी होता है। तो इंट्रोन में एनहांसर भी होता है कि इस इंट्रोन को वहाँ पे रिमूव करो, फिर कुछ इंट्रोन्स में होता है मतलब कि एमआरएनए के अंदर वो इंट्रोन रह जाएगा, तो ये उसको साइलेंट मतलब कि इंट्रोन रिमूव होने की कोशिश करेगा। यदि उनके अंदर कौन से न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंसेस है ना, साइलेंसर सीक्वेंसेस है, ठीक है ना। सो हम देखेंगे, देखिए लिखा है एक्सॉन splicing एनहांसर, ठीक है ना, exon splicing enhancer, exon splicing silencer. Exon के अंदर आपको देखने को मिलेगा एनहांसर होता है, हो सकता है या तो साइलेंसर हो सकता है, ठीक है। अच्छा, जहाँ यहाँ पे आप जैसे देख सकते हो एक्सॉन splicing एनहांसर, ठीक है ना, एक्सोन splicing एनहांसर। ये शॉर्ट न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंसेस कहाँ पे होता है ना, एक्सोन में होता है। दैट प्रमोट एक्सोन इंक्लूजन, ये प्रमोट करता है कि इस एक्सोन को आपने ऐड कीजिए, ठीक है ना, इस एक्सोन को आपने ऐड कीजिए, ये इस चीज़ को प्रमोट करता है। उसके बाद देखेंगे एक्सोन splicing साइलेंसर के बारे में। साइलेंसर क्या करेगा ना, ये बताएगा कि इस आ, जो एक्सोन सीक्वेंसेस है उसको ऐड मत कीजिए, उसको मतलब कि ऐड होने से प्रिवेंट करता है, साइलेंट करवा देता है, हम उसको बोलते हैं एक्सोन splicing साइलेंसर, ठीक है। अच्छा, ई एस एस हम बोलेंगे, ये नेगेटिवली उसको रेगुलेट करेगा। इसी तरीके से होता है intron splicing enhancer. Intron splicing enhancer ये बताता है कि इस शॉर्ट न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंसेस होता है कि इंट्रोन्स को आपने रिमूव ना करो, ठीक है ना, तो इंट्रोन रिमूव नहीं होगा, कोई दूसरे सफलिंग चीजें चलेगा, हम आगे बात करेंगे। इसी तरीके से साइलेंसर भी होता है। क्लियर हुआ आपको? अब हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ alternative splicing, कितने तरीके के alternative splicing होता है उसके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। सो, अब हम पहला बात करेंगे, आप इस पिक्चर में थोड़ा समझ लीजिए, ठीक है, इस पिक्चर से आप समझ लीजिए। जैसे इस पिक्चर में आप देख सकते हो चार, आ, क्या है, चार एक्सोन है, ठीक है ना। ये येलो कलर वाला पहला वाला जो है ये येलो कलर है, आपको शायद नजर नहीं आ रहा होगा, ठीक है ना, ये येलो कलर की है पहला वाला। फिर उसके बाद पिंक कलर की है, फिर ब्लू कलर में, फिर इसको आप व्हाइट मान के चल सकते हो, लेकिन व्हाइट नहीं है, व्हाइट दिखाई दे रहा है, ठीक है। अच्छा ठीक है, कलर उसमें चेंज हो जाता है। अच्छा, जो पहला है वन टू थ्री फोर आप मान के चलिए, फर्स्ट, उसके बाद सेकंड पिंक जो है सेकंड है, ब्लू जो थर्ड है, एंड उसके बाद ये फोर्थ है। जब चारों की चारों मिल जाएँगे, ठीक है, चारों की चारों जो है जब ये अटैच होगा, जो कि, जो कि जो है कॉन्स्टिट्यूटिव splicing, जो कि नॉर्मल splicing होता है, हम उसको कॉन्स्टिट्यूटिव splicing कहेंगे। सेकेंड में आप देख सकते हैं एक्सोन स्किपिंग। यहाँ पे देखिए पिंक कलर वाले जो है ना वो नहीं है, उसको हमने स्किप किया। यहाँ पे इसका मतलब है कि पिंक कलर वाले जो एक्सोन था, ठीक है, आप समझने के लिए देखिए, उसमें एक्सोन साइलेंसिंग सीक्वेंसेस था, ठीक है ना, एनहांसर सीक्वेंसेस ना होके साइलेंसिंग सीक्वेंसेस था, इसलिए ये सेकंड में आप देख सकते हो यहाँ पे क्या है ना, नहीं है क्या आपकी, आ, पिंक कलर वाले नहीं है, तो स्किप हो गया, इसको हम बोलते हैं एक्सोन स्किपिंग, है ना, एक्सोन स्किपिंग alternative splicing बोलते हैं। और एक होता है इंट्रोन रिटेंशन, जैसे मैंने बात की थी ना, इंट्रोन एनहांसर सीक्वेंसेस रहेगा तो वो इंट्रोन को रिटर्न करने की कोशिश करेगा। इंट्रोन रिटेंशन सीक्वेंसेस रहने में क्या होता है, जैसे देखिए an intron is retained in the final mRNA that is done due to intron splicing enhancer. Splicing enhancer है, एक्चुअली क्या होता है ना, कुछ इंट्रोन के अंदर कुछ रेगुलेटरी प्रोटीन भी रहता है, हालाँकि इंट्रोन कोई प्रोटीन को तो कोड नहीं करता है, लेकिन कुछ रेगुलेटरी सीक्वेंसेस रह जाता है, जिस वजह से वो इंट्रोन मैच्योर एमआरएनए भी आपको दिखने को मिलेगा, ठीक है ना। स्पेसिफिकली जिसके पास ना तो कोई रेगुलेटरी सीक्वेंसेस है, ना तो कोई प्रोटीन को कोड करने के लिए चीज़ें हैं, वो तो नहीं रहेगा, लेकिन जो ये वाली चीज़ें हैं जिसके पास कुछ रेगुलेटरी सीक्वेंसेस है वो रह जाएगा। यहाँ पे जैसे आप देख सकते हो जो पिंक कलर वाले जो चीज़ें हैं ना, उसकी जो साइज है थोड़ा सा आपको तो लेस लग रहा होगा, ठीक है। तो इसको हम इंट्रोन रिटेंशंस कहते हैं। इंट्रोन में रेगुलेटरी सीक्वेंसेस होने की वजह से ये चीज़ रहता है। अब आई होप आपको क्लियर होगा कि एक्सोन स्किपिंग क्या होता है एंड आपकी intron retention types of alternative splicing क्या होता है। फिर हम बात करेंगे थर्ड में। थर्ड में जैसे आप देख सकते हो alternative splice, alternative five prime splice sites, alternative three prime splice sites. आप पहले समझ लीजिए, उसके बाद ये पिक्चर हम देखेंगे, आपको चीज़ें समझ में आएगा आसानी से। देखिए alternative five prime splice sites का मतलब क्या होता है, देखिए जैसे आपने यदि splicing की जो क्लासेस है, नॉर्मल जो splicing की मैकेनिज्म यदि आपने पढ़े होंगे तो आपको पता होगा। मान लीजिए ये एक एक्सोन है, ठीक है, एक्सोन है, इनमें उनका five prime side, three prime side, इस तरीके से इंट्रोन रहेगा, फिर फाइव प्राइम थ्री प्राइम इस तरीके से रहता है, ठीक है ना, फाइव प्राइम थ्री प्राइम, अच्छा इस तरीके से ये रहता है, समझो ना। अच्छा जो अल्टरनेटिव, ये जो फाइव प्राइम है एंड है, यदि ये इसकी थ्री प्राइम पे ऊपर अटैक करेगा, ठीक है ना, उस इसके साथ बॉन्ड बनाने की कोशिश करेगा, तो क्या होता है ना, जो स्टार्टिंग साइड होता है एक जीन की स्टार्टिंग साइड जो रहेगा यहाँ पे चेंजेस आ जाएगा, मतलब कि जो सफलिंग है, मतलब जो एक्सचेंज है इस साइड्स में होगा ज़्यादा। Five prime alternative splice side जो होता है यहाँ पे, जैसे देखिए यहाँ पे लिखा है कि different five prime splice sites are used so that different types of upstream exons are included. यानी कि जैसे फाइव प्राइम स्प्लाइस साइट्स में देखिए जो येलो पिंक ब्लू ग्रीन ऐसे आ गया, and three prime alternative splice sites देख, देख सकते हो यहाँ पे। इसका मतलब क्या है अच्छे से समझ लीजिए, इस पिक्चर में अच्छे से आपको समझ में नहीं आ रहा। देखिए ये बोल, बोलता है कि मान लीजिए ये फाइव प्राइम है, ये एक्सोन वन है, टू है, थ्री है और भी एक रहेगा, मतलब कि बहुत सारे एक्सोन रहेगा, ऐसा नहीं कि चार पाँच हो गया। तो ये बोल रहा है जब भी सफलिंग होगा, मतलब कि जब एक्सचेंज होगा, ठीक है ना। अच्छा यहाँ पे क्या होगा ना, वन है ना, वन उसके बाद थ्री आ जाएगा, उसके बाद टू आएगा, तो उनके बीच में जो एक एंड में फाइव प्राइम एंड में जो चीजें हैं वो आपस में क्या करेंगे, एक्सचेंज हो जाएँगे फाइव प्राइम alternative splicing के अंदर। जब थ्री प्राइम हो रहा होगा, है ना, मान लीजिए यहाँ पे थ्री प्राइम alternative splicing हो रहा है, इसका मतलब है कि मान लीजिए ये वन टू रह गया, मान लीजिए और एक मैं बना रही हूँ वन टू रह गया, यहाँ पे क्या होगा ना, थ्री पहले फोर आ जाएगा, फाइव थ्री फोर हो गया, समझ रहे हो ना। लास्ट एंड में यदि थ्री प्राइम एंड में कोई चेंजेस आ रहा है तो हम उसको बोलेंगे alternate three prime splice site. यदि फाइव प्राइम एंड में कोई आ, मतलब कि एक्सचेंज आ रही है, एक्सोन के बीच में थोड़े बहुत आपस में इंटरचेंज हो रही है, कौन सी एंड में, फाइव प्राइम एंड में हो रही है, तो उसको हम बोलेंगे क्या ना five alternative five five prime splice sites. यदि आपकी क्या हो रहा है ना थ्री प्राइम एंड में, मतलब कि लास्ट एंड में, थ्री प्राइम एंड में यदि कोई आ, आपस में एक्सचेंज हो रहे हैं एक्सोन के बीच में, हम उसको बोलेंगे थ्री प्राइम स्प्लाइस साइट्स। क्लियर हुआ? तो ये होता है types of alternative splicing. फिर और देखेंगे number five, mutually exclusive exon, और एक होता है ऑल्टरनेटिव प्रमोटर यूजेस, ठीक है ना। अच्छा, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव एक्सोन्स का मतलब क्या होता है, देखिए यहाँ पे आप पिक्चर में समझ लेंगे अच्छे से। देखिए तो ये जो एक्सोन्स होते हैं वो आपस में क्या करेंगे, एक्सचेंज कर लेंगे, ठीक है ना। देखिए कॉन्स्टिट्यूटिव नॉर्मली क्या था, वो चारों की चारों जो है ऐड हो गए थे, हो गए थे ना, चारों के चारों येलो पिंक ब्लू ऐसे व्हाइट आप मान के चलिए, ठीक है। तो अब देखिए ये येलो है, ब्लू है, आ, मतलब कि यहाँ पे पिंक है, यहाँ पे ब्लू नहीं है, यहाँ पर मतलब ये आपस में क्या करते हैं, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव कर लेते हैं। या तो और एक भी कॉम्बिनेशन ऐसा बन सकता है, ठीक है। एक कॉम्बिनेशन हम ऐसे लेके चलेंगे थोड़ा, देखिए यहाँ पे यदि मैं बात करूँगी, मान लीजिए वन है, टू है, थ्री है, फोर है, फाइव है, ठीक है, फाइव है, तो मैं वन रहेगा, फोर फोर थ्री ऐसे रहेगा, फिर फाइव रहेगा, ठीक है ना। टू मैंने ऐड नहीं किया। फिर ऐसा भी कॉम्बिनेशन हो सकता है, वन रहेगा, टू रहेगा, ठीक है ना, वन रहेगा, टू रहेगा, फोर रहेगा, थ्री नहीं रहेगा। फिर ऐसा भी कॉम्बिनेशन हो सकता है, वन रहेगा, थ्री फोर रहेंगे, ठीक है ना, यहाँ पे फोर थ्री था, ठीक है ना, यहाँ पे थ्री फोर रहेंगे। तो ये आपस में ऐसे एक्सचेंज हो जाते हैं, तो इसके बारे में हम देखेंगे, ठीक है ना। म्यूचुअली एक्सक्लूसिव होते हैं, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव समझ रहे हो ना, ये आएगा नहीं तो वो आएगा, जैसे एक कॉइन को टच करने से हेड आएगा नहीं तो टेल आएगा, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव होते हैं, ठीक है। अच्छा, तो दोनों में से कोई एक आएंगे, लेकिन कौन पहले आएगा कौन बाद में आएगा वो बात की बात होता है। और होता है six types of alternative splicing जो होता है, अल्टरनेटिव प्रमोटर सीक्वेंसेस होता है, ठीक है। अच्छा, तो जैसे आपको पता होगा जो डीएनए मतलब कि जब भी रेप्लिकेशंस हो आ, के बाद जब ट्रांसक्रिप्शंस होता है, ट्रांसक्रिप्शंस में सबसे इम्पोर्टेंट रोल कौन प्ले करता है ना, प्रमोटर।
प्रमोटर जिस एरिया में रहेगा वहीं पे आरएनए पॉलीमरेज बाइंड करेगा, क्योंकि आरएनए पॉलीमरेज जो होता है प्रमोटर एरिया में बाइंड होता है। यदि प्रमोटर इस साइड्स में प्रेजेंट है तो आरएनए ऐसे ऐसे सिंथेसाइज हो, हो जाएगा। यदि मान लीजिए प्रमोटर इस एरिया में है तो प्रमोटर के सीक्वेंसेस यदि चेंज हो जाएगा, आपकी आरएनए की जो टाइप है वो भी चेंज हो जाएगा, ठीक है ना। तो प्रमोटर कहाँ पे प्रेजेंट होगा, इस साइड्स में होगा कि इस साइड्स में होगा, तो उसके ऊपर भी डिपेंड करता है, ठीक है। ये हो गया डिफरेंट टाइप्स। टाइप्स में हमने देखा कि किस तरीके से जो, ठीक है, एक्सोन स्किपिंग वाला टाइप्स हमने देखा, फिर इंट्रोन रिटेंशन करने के बाद इंट्रोन बीच में रह जाएगा तो भी हमने देखा, फिर हमने देखा कि ऑल्टरनेटिव फाइव प्राइम स्प्लाइसाइट्स क्या होता है, फिर हमने देखा ऑल्टरनेटिव थ्री प्राइम स्प्लाइसाइट्स क्या होता है, उसके बाद हम म्यूचुअली एक्सक्लूसिव एक्सोन्स के बारे में डिस्कस किया एंड सिक्स्थ में हम ऑल्टरनेटिव प्रमोटर के बारे में डिस्कस किया। क्लियर हुआ? अच्छा, फिर लास्ट में हम देखेंगे कि व्हाट आर द इम्पोर्टेंस. एक समराइज्ड वे में सारे जो है पिक्चर है आपके, तो आप देख सकते हो उसको, ठीक है। अब हम देखेंगे what is the importance of alternative splicing, क्या इंपॉर्टेंस होता है, वो क्यों प्रेजेंट होता है। आपको तो एक चीज़ क्लियर हो गया कि एक एमआरएनए से आपको बहुत तरह तरह का की प्रोटीन बन मिल जाएगा, ये तो इम्पोर्टेंस है। ये एक डाइवर्सिटी प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है ना। आपको कोई अलग अलग जीन के लिए कोई ज़रूरत नहीं है, आपको एक क्या बन रहा है, एक डाइवर्सिटी मतलब कि वेराइटी मिल रहा है। एक तो चीज़ है alternative splicing can increase the variety of protein in a cell at a given time, मतलब एक ही सेल के अंदर वेराइटी, एक ही जीन से वेराइटी प्रोटीन आपको मिल जाएगा। या तो या तो और एक कंडीशन हो सकता है, एक बार क्वेश्चन आया था, ठीक है, उसको भी ध्यान दीजिए, मैं आपको बता दूं, ठीक है ना, एक ट्रिकी क्वेश्चन से एक बार आया था, देखिए जो एंट्रेंस के अंदर, ठीक है, देखिए क्या है ना, ये बोल रहा है एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने मान लीजिए मसल सेल्स लिया, लीवर सेल्स लिया, ठीक है ना, और मान लीजिए स्किन सेल लिया, तीन अलग अलग सेल उन्होंने लिया सेम जीन की फंक्शन को स्टडी करने के लिए। सपोज जीन जीन है, जीन ए है, ठीक है, इस जीन जो है मसल सेल में कैसे एक्सप्रेस हो रही है, लिवर सेल में कैसे एक्सप्रेस हो रही है एंड स्किन सेल में कैसे एक्सप्रेस हो रहा है, इसकी स्टडी करने के लिए उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट कंडक्ट कर रहे थे, ठीक है ना। उन्होंने जब देखा वही सेम जीन मसल सेल्स के अंदर उनकी जो प्रोटीन है वो फाइव किलो डाल्टन की है, ठीक है ना। अच्छा, मसल सेल्स के अंदर उनकी प्रोटीन जो है फाइव किलो डाल्टन की है, ठीक है ना। अच्छा, लीवर सेल्स के अंदर उनका टू किलो डाल्टन है एंड स्किन सेल के अंदर उनका टेन किलो डाल्टन है। तो इतना जो है ना सेम जीन है, लेकिन उनकी जो मॉलिक्यूलर वेटेज के अकॉर्डिंग यदि हम बात करेंगे कि कुछ ऐसा आ रहा है, तो आपको तो ऐसा ये नहीं बताएगा, आप बोलेगा कि आपने जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस किया, उसके बाद वेस्टर्न ब्लटिंग किया प्रोटीन देखने के लिए, तो आपको एक बैंड यहाँ पे मिला, यहाँ पे एक मिला और यहाँ पर एक मिला, ठीक है ना, मतलब कि टू फाइव एंड टेन। इतना वेराइटी आपको क्यों मिल रहा है, ठीक है ना, है तो एक ही जीन, लेकिन इतना वेराइटी क्यों मिल रहा है? आंसर क्या होगा? टिश्यू स्पेसिफिक, क्या टिश्यू स्पेसिफिक alternative splicing की वजह से ये चीज़ हो रहा है। क्योंकि जब भी alternative splicing मान लीजिए इस पर्टिकुलर जीन है, ये मसल सेल्स के अंदर अपने आप को ऐसे एक्सप्रेस कर रहा होगा, फाइव किलो डाल्टन मान लीजिए यहाँ पे टेन एक्सोन था, ठीक है ना, टेन एक्सो में से मान लीजिए पांच एक्सोन अपने आप को एक्सप्रेस कर रहे होंगे, ठीक है ना, फाइव, तो ये मसल सेल्स हो गया। मान लीजिए दो एक्सोन सिर्फ यहाँ पे ऐड हो रही हैं, यहाँ पे मान लीजिए दस की दस एक्सोन सारे जो है क्या है मतलब कि एक्सप्रेस हो रही हैं। तो ये इस तरीके से भी आपको घुमा फिरा के क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। एंड alternative splicing जो होता है ड्रोसोफिला के अंदर आपको देखने को मिलेगा, उनकी सेक्स डिटर्मिनेशंस में उनकी अच्छा खासा रोल रहा है। इसको हम जेनेटिक्स में डिस्कस करेंगे, एसेक्सुअल जीन होता है, ठीक है ना, किस तरीके से चीज़ें होता है। आई होप आपको चीज़ें अच्छे से क्लियर आ, आ रहा होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और चैनल पर नया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए इस तरीके से क्लासेस के लिए, ठीक है। एंड अंत में यदि आप सेमेस्टर की प्रिपरेशन करना चाहते हो तो आप EDSTAT के साथ जुड़ सकते हो, ठीक है। तो ये दिया गया नंबर है, यहाँ पे आप कांटेक्ट कीजिए। एंड हमारा जो Insta page and Facebook page है वहाँ पे उसको आप कनेक्ट हो जाइए, ठीक है। एंड उसके साथ साथ यदि हम आ, जो है टेलीग्राम पर ज्वाइन हो जाइए, आपको नोट्स के लिए ये जो सारे नोट्स है आपको वहीं पे अवेलेबल हो जाएगा। So thank you.